तो बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आपके हिस्ट्री के एग्ज़ाम में जो आपका 4 फरवरी को होने वाला है, उस एग्ज़ाम में आने वाले महत्वपूर्ण हिस्ट्री के प्रश्न ये आपके सामने हैं। मैं सभी क्वेश्चन का धीरे धीरे चर्चा करूंगा और आपको बताऊंगा, ये सारे क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका दोस्तों, अकबर की धार्मिक नीति का वर्णन करें। अकबर की धार्मिक नीति का वर्णन। अकबर जो है वो मुगल सम्राट थे, उसका धर्म के प्रति क्या नीति था, धर्म के प्रति क्या सोच था, इसका वर्णन करना है। दूसरा आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बलबन की उपलब्धियों का वर्णन करें। बलबन की उपलब्धि, उपलब्धि का मतलब होता है उन्होंने क्या क्या प्राप्त किया था, क्या क्या हासिल किया था, उन्हें लिखें। तीसरा क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन की व्याख्या करें। भारत छोड़ो आंदोलन जिसके बारे में आप जानते हैं, ये महात्मा गांधी के द्वारा किया गया आंदोलन था जो 1942 ईस्वी में हुआ था। इनकी व्याख्या करना है। व्याख्या का मतलब हुआ कि ये आंदोलन कब हुआ, कैसे हुआ, क्या क्या फ़ायदा हुआ, ये आंदोलन करने का क्या कारण था, इन सारे बातों को आपको पॉइंट करके नोट करके करना है। फिर चार नंबर क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन है आपका, कुतुबुद्दीन ऐबक की उपलब्धियों का वर्णन करें। कुतुबुद्दीन ऐबक की उपलब्धि का वर्णन, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या क्या प्राप्त किया, उपलब्धि का मतलब उन्होंने अपने शासन काल में क्या क्या कारनामे करके दिखाए, उनको लिखना है। पांचवा क्वेश्चन है मेरे दोस्त, बौद्ध धर्म के पतन के कारणों को लिखें। आपको पता है बौद्ध धर्म बहुत ज़्यादा चर्चित धर्म है, जिसके संस्थापक गौतम बुद्ध थे। उनके पतन, पतन का मतलब होता है खत्म हो जाना, धर्म का अंत हो जाना, धर्म का खत्म हो जाना, जिसे हम लोग कहते हैं पतन होना। तो बौद्ध धर्म का जो पतन हुआ उसका मुख्य कारण क्या था, बौद्ध धर्म के खत्म होने का, धीरे धीरे नष्ट होने का मुख्य कारण क्या है, उनको लिखें। छठा क्वेश्चन है आपका, गौतम बुद्ध की क्या शिक्षाएं थी, यानी गौतम बुद्ध ने हमें क्या क्या सिखाए थे, हम लोगों को क्या क्या शिक्षा दिए हैं, क्या क्या करने के लिए कहा गया है, धर्म के प्रति इंसान क्या क्या करेगा, उसके बारे में यहाँ आपको बताना है। सातवां क्वेश्चन है आपका कि अस्थाई बंदोबस्त से कंपनी को क्या क्या लाभ हुआ। अस्थाई बंदोबस्त जो अंग्रेजों के द्वारा लागू किया गया एक व्यवस्था था, उससे अंग्रेजों को, कंपनी को क्या क्या लाभ हुआ है, उससे कंपनी को क्या क्या लाभ हुआ। आठवां क्वेश्चन है आपका, हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारण बताएं। हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारण, हड़प्पा सभ्यता जो मुख्य सभ्यता मानी जाती है, भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता, मानी जाती है, जिसे हम लोग सिंधु सभ्यता के नाम से भी जानते हैं, जिसे हम लोग मोहन, जो उसका मुख्य शहर मोहनजोदड़ो था, ये हड़प्पा सभ्यता है। और इसका पतन का क्या कारण है, ये हड़प्पा सभ्यता जो थी इसके पतन होने का यानी खत्म होने का क्या कारण है, इसका कई सारा कारण बताया जाता है। एक कारण बाढ़ होता है, दूसरा कारण होता है बाहरी आक्रमण, तीसरा कारण होता है महामारी। इन सभी कारणों का वर्णन करना है। चौथा नौवां क्वेश्चन है आपका, भारत के आधुनिक भारत के निर्माण में, आधुनिक भारत के निर्माण में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के योगदानों का वर्णन करें। भीमराव अंबेडकर का नाम आप भली भांति जानते होंगे, जिसे भारत के संविधान का कानून का पिता कहा जाता है। बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर कहता है। आधुनिक भारत, मॉडर्न इंडिया जो है, इनके निर्माण में, इसको बनाने में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का योगदान क्या था, इन्होंने क्या-क्या भूमिकाएं निभाई थी। दसवां क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग क्यों की गई? मुस्लिम लीग जिसकी स्थापना कब हुई थी, 1906 ईस्वी में, इसके द्वारा पाकिस्तान की मांग क्यों की गई थी, ये हमें बताना है। मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग क्यों की गई। और ग्यारहवां क्वेश्चन है आपका, गांधी जी के दांडी यात्रा का मुख्य उद्देश्य क्या था? आपको पता है गांधी जी ने 1930 ईस्वी में साबरमती आश्रम से एक यात्रा किया था जिसका नाम था दांडी यात्रा। ये कब हुआ था? तो 1930 ईस्वी में। कब हुआ? 1930 ईस्वी में दांडी यात्रा गांधी जी द्वारा, द्वारा किया गया था और ये साबरमती आश्रम से शुरू हुआ था। इसका मुख्य उद्देश्य था समुद्र के पानी से नमक बनाकर, क्या बनाकर? नमक बनाकर नमक कानून को भंग करना, क्योंकि नमक पर भी अंग्रेजों ने कर लगा रखा था। और दांडी यात्रा से ही शुरू हुआ सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत दांडी यात्रा से ही हुई थी। बारहवां क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार के विषय में लिखें। सबसे पहले ये स्नानागार क्या होता है? स्नान जोड़ आगार, स्नान मतलब नहाना, आगार मतलब कमरा, यानी नहाने का जो कमरा होता है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता का मुख्य शहर माना जाता है। उसमें एक विशाल स्नानागार था जिसकी लंबाई, चौड़ाई, गहराई काफ़ी ज़्यादा थी। उसके विषय में आपको लिखना है, मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार के बारे में। तेरहवां क्वेश्चन जो आपका एग्जाम में रहेगा, भक्ति आंदोलन पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। भक्ति आंदोलन, इस पर आपको एक संक्षिप्त, संक्षिप्त मतलब होता है छोटा, एक छोटी टिप्पणी करनी है। किस पे? तो भक्ति आंदोलन पे। चौदहवां क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन योजना क्या थी, विवेचना करें। क्या है? कैबिनेट मिशन योजना क्या थी? कैबिनेट मिशन योजना क्या थी, इस पर चर्चा करना है, इसके बारे में बताना है। पंद्रहवां क्वेश्चन रहेगा आपका, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के धार्मिक कारणों की विवेचना करें। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण अपना एक योगदान रखता है। कहता है इसके धार्मिक कारण, यानी एक रिलीजियस इफेक्ट इसका क्या था, रिलीजियस काउज क्या था, कारण क्या था, वो हमें बताना है। सोलहवां क्वेश्चन है, गोलमेज सम्मेलन क्यों आयोजित किया गया था? गोलमेज सम्मेलन क्यों आयोजित किया गया था? सत्रहवां क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन की प्रकृति एवं परिणामों का वर्णन करें। असहयोग आंदोलन, नाम क्या है? असहयोग। आपको पता है ये आंदोलन महात्मा गांधी के द्वारा 1 अगस्त 1921 ईस्वी को, माफ कीजिएगा 1 अगस्त 1920, कहीं कहीं 1 अगस्त 1921 भी दिया हुआ रहता है, 1920 ईस्वी में किया गया आंदोलन था। ये भारत का प्रथम जन आंदोलन माना जाता है, यह भारत का प्रथम जन आंदोलन माना जाता है। इस आंदो-, ये आंदोलन जो खत्म हुआ था वो खत्म होने का डेट था इसका 12 फरवरी 1922 ईस्वी। कब खत्म हुआ था? 12 फरवरी 1922 ईस्वी, क्योंकि जब ये आंदोलन उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के चौरी चौरा नामक, कौन स्थान? चौरी चौरा नामक स्थान पर पहुंचा था, तो इन भीड़ पर वहां की पुलिस ने, अंग्रेजी पुलिस ने इस भीड़ पर हमला कर दिया था। लेकिन उसके विरोध में भीड़ ने उस थाना पर हमला किया जिसमें टोटल 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे। इससे यह आंदोलन क्या हो गया? हिंसक हो गया। अब महात्मा गांधी ठहरे अहिंसा के पुजारी, इसलिए उन्होंने इस आंदोलन को स्थगित कर दिया। ये घटना 5 फरवरी 1922 को हुई थी, लेकिन इस आंदोलन को रोका गया 12 फरवरी 1922 ईस्वी को। अठारहवां क्वेश्चन आपका रहेगा, मौर्य प्रशासन का वर्णन करें। मौर्य प्रशासन क्या होता है? मौर्य प्रशासन जिस तरह शासन व्यवस्था का नाम है, जिस तरह मुगल प्रशासन था उस तरह मौर्य प्रशासन था। मौर्य प्रशासन के संस्थापक कौन थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य थे। कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य थे। कमल महल कहाँ है, इसका क्या उपयोग है? ये क्वेश्चन आपका 2022 यानी इससे पीछे वाले एग्जाम में पूछा गया है। कमल महल कहाँ है, इसका क्या उपयोग है? तो हम्पी नगर में, कर्नाटक के हम्पी नगर में ये कमल महल है। और बीसवां क्वेश्चन है आपका, पूना पैक्ट के बारे में आप क्या जानते हैं? पूना पैक्ट के बारे में जो महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच में हुआ था, पूना समझौता उसको हम लोग कहते हैं और पूना पैक्ट के नाम से भी इसे जानते हैं। और अंतिम क्वेश्चन है आपका मेरे दोस्तों, भारत में उपनिवेशों, यहाँ गलती हो गया है, यहाँ होगा उपनिवेशों की स्थापना। उपनिवेशों की स्थापना। उपनिवेश क्या होता है? तो जब कोई मजबूत देश किसी कमजोर देश को अपने अंदर रखता है तो शासित होने वाला कमजोर देश शासन करने वाले मजबूत देश का उपनिवेश कहलाता है। ये था आपका 21 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसको आप बिल्कुल ही मिस नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित होने वाला है।